परिक्षा के डर से कैसे चुट करें? परिक्षा के डर? आप सही आदमी से पूछ रहे हैं। जिसे इसका पूरा अनुभव है। ऐसा इंसान जिसे कभी भी परिक्षा का कोई डर नहीं रहा। कि मुझे परिक्षा का कोई डर नहीं था। वो कहते हैं, इस लड़के को डरी नहीं लगता है, इसका क्या करें? यही पूरी बात है। आप यह सवाल पूछ रहे हैं, अच्छी बात है। लेकिन पहले आपको समझना होगा कि कहीं न कहीं दुनिया में, समाज में यह धारना फैली हुई है कि डर एक तरह की खूबी है। डर कोई खूबी नहीं है, डर आपको सबसे बदसूरत प्राणी बना देता है। आपके जीवन का सबसे बुरा अनुभव शायद डर ही है। इसी एक चीज के अभाव ने मेरी जिंदगी को बहुत ही सुखद बना दिया है। क्योंकि डर हमेशा किसी ऐसी चीज का होता है, जो अभी तक हुई नहीं है। क्या होगा, इसी का डर होता है। क्या होगा, आपको नहीं पता। क्या आप पेपर में क्या लिखने वाले हैं। वो चीज जो आपने साल भर सीखी है, फिर भी आपको नहीं पता कि आप क्या लिखेंगे, अगर ये हालत है, तो आपके जीवन में क्या होगा? निश्चित रूप से आपको नहीं पता, है ना? लेकिन आप सारी बुरी चीजों की कलपना कर रहे हैं, जो परीक्षा के बाद होंगी, नई, परीक्षा के बाद एक बड़िया छुटी मिलने वाली है, फिर एक दिन आएगा, जब रिजल्ट अनाउंस होंगे, मैं अपनी दस्वी की परीक्षा का रिजल्ट देखने नहीं गया, बाद में कोई जाकर, मेरा परिवार उबल रहा था, आज रिजल्ट है, तुम क्या कर रहे हो? मुझे क्या करना चाहिए? फिर वो अपने किसी परिचित को बताते और उन्होंने जाकर देखा होगा, कि रिजल्ट का क्या हुआ? मैं किसी तरह से पास हो गया। अब बाद बस ये है, कि आप स्कूल कुछ सीखने जा रहे हैं, या आप स्कूल कुछ साबित करने के लिए जा रहे हैं, आपको ये फैसला करना होगा, हर किसी को करना होगा, आप आश्रम आये हैं, कुछ जानने के लिए या कुछ साबित करने के लिए, आपको ये तै करना ह अगर आप किसी जगा खुद को साबित करने के लिए जाते हैं, तो बीमारी बैट जाएगी, असफलता और सफलता की बीमारी आपके अंदर बैट जाएगी, वो इनसान जो सीखना चाहता है, उसके लिए न तो कोई असफलता होती है, न कोई सफलता होती है, बात केवल किसी को एक दिन में समझ में आ जाता है, मुझे दस दिन लग सकते हैं, और किसी को सौ दिन लग सकते हैं, ये बस कोशिश करने की बात है, अगर आपके दिलचस्पी सीखने में हैं, तो कोशिश करना भी एक सीख है, लगातार कोशिश करने के काबिल होना भी अपने आप में ए पेकार चीज को याद करने के लिए नहीं गए, बलकि कुछ सीखने के लिए गए हैं, अपने जीवन के एक शितिच का विस्तार करने के लिए गए हैं, और अपने चारों और के इस अस्तित्तों के बारे में कुछ जानने और समझने के लिए गए हैं, विज्ञान यही है, गण पड़ें, या Chemistry, या Biology, या Social Science, या Geography, आप ऐसी चीज़ें सीख रहे हैं, जो आपके जीवन के दाइरे को बहतर बना सकती है, आपको इससे सीखना होगा, अगर इससे रट लेते हैं, तो ये किसी भी रूप से आपके जीवन को रूपांतरित नहीं करेगा, तो आप वहाँ सीखने गए हैं, अगर आपने सीख लिया हैं, तो क्या दिक्कत है, आपको जो आता है, आप लिखी, आपको जो नहीं आता, आप पड़ोसी से कॉपी करने वाले हैं? मैं उन चीजों के बारे में बात नहीं करूँगा, क्योंकि शाया दिन दिनों कई टीचर्स भी ऐसे कामों को बढ़ावा दे रहे हैं, थोड़े अंग ज्यादा या कम पाने से बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला, लेकिन आप कितना सीखते हैं, इससे बहुत फर् जीते हैं, यही महत्वपूर्ण है, आप कितना याद रखते हैं, यह महत्वपूर्ण नहीं है, मुझे एक भी चीज याद नहीं है, इसलिए मैं यहाँ बैटकर आपके साथ गप्पे मार सकता हूँ, किसी भी चीज के बारे में, क्योंकि कुछ याद रखने का कोई बोज तो दस्त रोकने की दवाईयां मत खाईए और अपनी आदास्त की चिंदा मत कीजिए जो आप जानते हैं आप करेंगे जो आप नहीं जानते आप वैसे भी वो नहीं कर पाएंगे लेकिन अगर आपको कॉपी करना आता है तो यह आपके उपर है मैं तो ऐसा नहीं करता और मुझे विश्वास है कि हमारे टीचर्ज अलाव नहीं करेंगे क्योंकि जीवन के इस चरंड में आपको अपना जीवन छल से शुरू नहीं करना चाहिए मैं इमानदारी की बात नहीं कर रहा हूँ मैं यह कह रहा हूँ कि आप जीवन के साथ सीधा रहना सीखें ताकि कल आप छोटी-छोटी बातों से मुड़ तोड़ न जाए आप ठीक ही रहेंगे, मैं ऐसा ही हूँ, ठीक है मुझे केवल 35 अंक मिले, चलेगा मैं ऐसा ही हूँ, इससे मेरे जीवन की क्वालिटी तै नहीं होगी मैं चाहता हूँ कि आप इस बात को समझे आपको कितने मार्क्स मिले हैं, इससे आपके जीवन की क्वालिटी तै नहीं होगी मगर आप कितनी इमानदारी से जीवन जीते हैं, आपके जीवन की गुणवत्ता इस बात से जरूर तै होगी तो नकल नहीं करना है, ठीक है? मान लीजे आपको कुछ नहीं आता, कोई बात नहीं वहाँ खुशी-खुशी बैठिये और बाहर आ जाईये सब को बता दीजिए कि मुझे नहीं आता था थोड़ा योग कीजिए, आपका जीवन लंबा हो जाएगा और आप एक और साल ले सकते हैं सीखने के लिए एक और साल मगर नकल मत कीजिए, क्योंकि छोटी चीज़ों के लिए अपनी इमानदारी मत खोईए, ये मामूली चीज़ें इन छोटी चीज़ों के लिए अपनी इमानदारी मत खोईए वरना कल जब आपके सामने बड़ी चीज़ें आएंगी तो आप उनका सामना नहीं कर पाएंगे झाल